अगर आप फेस्बूक इस्तिमाल करते हैं तो आपको साफधान होना चाहिए क्योंकि अब फेस्बूक पर भी एक नया स्क्याम देखने को मिल रहा है। से जाधा है वो Facebook का इस्तिमाल करते हैं और जो उन्हें पासवर्ड लगाया होता है वो काफी ज़्यादा common और बहुत ज़्यादा साधारन सिंपल पासवर्ड लगाया होता है यानि कि आप कोई नाम लिख दीजे आप कोई फोन नम्बा लिख दीजे तो यहां पर hackers क्या कर रहे हैं जाम नगर में के उन लोगों को पूरी तहां से hack करने की कोशिश कर रहे हैं जो accounts उन लोगों के द्वारा अपरेट किये जा रहे हैं सबसे पहले वहां पर यह किया जा रहा है कि OTP की डिमांड की जा रही है, account hack किया जा रहा है, simple password जब आप OTP दे देते हैं, यानि कि one time password दे देते हैं, access जो है, वो hacker के पास चला जाता है, उसके बाद जो आपके करीबी लोग हैं, जो आपके दोस्त हैं, उस friend list में, उनको message किया जाता है, कि हमें पैसे भेज दीजी, हमें पैसो जेते हैं, जिसके बाद जामनगर पुलीस ने लगातार लोगों को ये कहा है, कि आप सतर्क रहे हैं, अगर आप Facebook का इस्तिमाल करते हैं, तो आप ऐसा password लगाएं, जो आसानी से जिसको कोई यहाँ पर hack नहीं कर सकता, यानि कि उसमें numbers भी होने चाहिए, उसमें alphabets भी होन जाल रहे हैं, लेकिन अगर आप Facebook का password जो है, आपका simple है, तो इसको अभी आसान password को जो है, थोड़ा complicated कर दीजे, क्योंकि यहाँ पर hackers जो है, आपका OTP लेकर सब कुछ reset कर देते हैं, hack कर देते हैं, और लोगों से पैसो की demand करते हैं, आप यहाँ हमारा सब बनने देखते भी पुम्स आद्र कर देखते हैं, यहाँ हमारा सब कर देखते हैं, क्युर आसक्राइवी आपकारी आसान भी को जो का मैंजर की मतराओい